मेरे घर के पीछे एक तालाब है बड़ा सा पर उसमें पानी रहता ही नहीं बरसात आने पर ही पानी होता है उसके पहले पानी रहता ही नहीं सूख जाता है तो अब की बार क्या हुआ कि बारिस हुई को और पता निए कहास उसमें मचली आ गई है और वह मचली यानी किनारे के साइड हे हमारे घरिके पास में ही ही तालाब है तो मतलभ हमारे कि हम लोग हमारे जो घर के लोग हैं वो अक्सर के तालाब की पीछे आते रहते हैं तो क्या हुआ कि उसमें हजारों के संख्या मचलियां आई और उधर घूमने लगी किनारे के साप साप जिटता था वहें तो एक दिन तुमने देखा दूसरे दिन क्या हुआ कि बगल करलडगा था उसने आके मचली को पकड़ना जो काटा हो और लगा दिया और उसके बाद से उसने तकरीबन एक किणोगेजी के आस पास मचली पकड़ी बड्र उसके बाद उस किनारी के तरफ उस तरफ कोई मचली नहीं आई पता नहीं क्यों उसके बाद देखाई ही नहीं दी मचली उदर इस डोंट नो क्यों बड़ यह मचलीयां भी हमें कुछ ऐसे नौलिज दे जाती है जो हम देखकर भी हम देखा कर देते हैं अब सोचिए कि एक ही दिन मचली जो पकड़ने वाला लगाया काटा और उसके बाद से मचली आई यही नहीं उस तरफ जित्नी मचली आ रहे थी क्या यह सिप्त थी उसमें नहीं बहुत जाद मचली थी बड़ी बड़ी मचली थी लेकिन उस दिन से उसके नारित उस तरफ मचली आई यही नहीं और एक हम है, कि जो हमें छेर देता है, जो हमें छोड़ देता है, या जी जो हमें जलील करता है, हम उसके पीछे लगे रहते हैं, जलील होते रहते हैं, हमको कुछ भी कहें, कितना भी सताएं, बट हम उनके पीछे लगे रहते हैं